हेलो एवरीवन, आज हम बना रहे हैं खीरे का रायता। गर्मियों के मौसम में कुछ ठंडा खाने पीने का मन अक्सर करता है, तो दोपहर के खाने के साथ या ऐसे ही अपनी पसंद का कोई भी रायता बनाइए और खाइए। खीरे का रायता बनाने के लिए हमें चाहिए, चलिए देखते हैं। खीरा बारीक कटा हुआ आधा कप, दही एक कप, लाल मिर्च पाउडर एक चौथाई टीस्पून, भुना जीरा पाउडर एक चौथाई टीस्पून, काला नमक स्वाद अनुसार, सफ़ेद नमक स्वाद अनुसार, हरा धनिया बारीक कटा हुआ एक टेबलस्पून। चलिए अब हम खीरे का रायता बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले दही को एक बाउल में निकाल लें, फिर इसे अच्छे से मिला लें या घोटनी से घोट लें। दही गाढ़ा लगे तो उसमें थोड़ा सा पानी डाल लें। यहाँ हमने खीरे को धोकर छीलकर बीच से दो टुकड़ों में काट कर खीरे को बारीक बारीक काट लिया है। अब दही में कटा हुआ खीरा, सफ़ेद नमक, काला नमक, लाल मिर्च पाउडर, भुना जीरा पाउडर और कटा हरा धनिया डालें और अच्छे से मिक्स करें। अब आपका स्वादिष्ट खीरे का रायता सर्व करने के लिए एकदम तैयार है। फिर इसमें ऊपर से भुना जीरा पाउडर और बारीक कटे धनिया पत्ते से गार्निश करके खीरे के रायते को सर्व करें। और इसमें नमक का यूज ना करें तो किसी व्रत में भी खीरे का रायता खा सकते हैं। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो आप मेरी वीडियो को लाइक कीजिए। Thank you for watching.